hamare channel में आप सभी का और एक बार swagat hai। पिछले वीडियो में हमने बताए थे कि 1 नवंबर 2022 से कितने रजिस्टरों को समूह में लिखना है। यदि अभी तक उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन पर जाकर उस वीडियो को देखें, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। हम लोग जानते हैं कि समूहों का बैंक लेन देन नगद पुस्तक में लिखते थे, पर 1 नवंबर 2022 के बाद नगद रजिस्टर लिखना बंद हो गया है। तो बैंक लेन देन कैसे लिखें, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। बैंक लेन देन को हम लोग बैठक प्रस्ताव पुस्तक में लिखेंगे। तो चलिए बैठक रजिस्टर पर चलते हैं। आप लोग ये देख सकते हैं कि ये बैठक प्रस्ताव पुस्तक रजिस्टर है। इसे खोलते हैं और बैठक लिखना शुरू करते हैं। हम लोग बैठक वैसे ही लिखेंगे जैसे पहले लिखते थे। इसमें केवल एक एजेंडा बिंदु बढ़ा सकते हैं, वह है आय व्यय की सूची। यदि आय व्यय सूची के बारे में नहीं जानते हैं और इसके बारे में आप लोग विस्तार पूर्वक जानना चाहते हैं तो हमें कमेंट करें। तो चलिए जल्दी जल्दी रजिस्टर को लिखते हैं। आप लोग देख सकते हैं कि रजिस्टर किस तरह से लिखा जा रहा है। आप भी इस तरह से रजिस्टर लिख सकते हैं। यदि अभी तक आप समूह का रजिस्टर कैसे लिखें इसके बारे में नहीं जानते हैं तो डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया गया है, वहां से भी जाके रजिस्टर कैसे लिखना है उसका जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अब हम लोग दो एजेंडा को एक एजेंडा बनाकर लिखेंगे, वह है बचत और किस्त ब्याज वापसी को एक एजेंडा बनाकर लिखेंगे, क्योंकि अब समूहों में उपस्थिति और बचत रजिस्टर लिखना बंद हुआ है, इसलिए इस एजेंडा से उपस्थिति का भी पता चलेगा और कौन दीदी कितना बचत जमा कर रही है उसका भी पता चलेगा, साथ ही किस्त ब्याज वापसी का भी पता चलेगा। तो अब बचत और किस्त ब्याज वापसी लिखकर डैश लगाएंगे और इस तरह का कॉलम को बनाएंगे। पहले में क्रम संख्या, दूसरे में सदस्य का नाम, अगले में नगद या चेक, उसके अगले कॉलम में बचत, किस्त, ब्याज, दंड और कुल लिखेंगे। माना कि गुलाब समूह में 10 दीदी है जो इस तरह से हैं, आप लोग देख सकते हैं। सभी ने अपना अपना बचत नगद और चेक के द्वारा जमा कर रहे हैं, जिसमें एक दीदी चेक के द्वारा अपना बचत, किस्त और ब्याज जमा कर रही है। इसलिए बचत के कॉलम में सभी दीदियों का 10-10 रुपया करके लिखेंगे और जो सदस्य किस्त और ब्याज वापस कर रही है उसके कॉलम में भी लिखेंगे। और प्रकार के कॉलम में जो सदस्य नगद दे रही है उसके आगे नगद लिखेंगे और जो सदस्य चेक के द्वारा जमा कर रही है तो प्रकार में चेक संख्या को लिखेंगे। तो चलिए लिखते हैं। सभी कॉलम में राशि चढ़ाने के बाद सभी कॉलम के नीचे कुल करके लिखेंगे।
इसके बाद हम लोग अगले एजेंडा बिंदु को लिखते हैं। वीडियो बड़ा हो सकता है, पर इस वीडियो के बाद आप लोगों को अगला वीडियो देखने का जरूरत नहीं पड़ेगा, इसलिए वीडियो को बिना स्किप किए हुए पूरा वीडियो को देखें। अब हम लोग प्राप्त भुगतान को लिखना सीखेंगे, क्योंकि नगद रजिस्टर का प्रयोग हम लोग प्राप्त भुगतान में करेंगे। तो चलिए कॉलम बनाते हैं। पहले में क्रमांक, दूसरे में प्राप्त का विवरण, तीसरे में नगद, चौथे में बैंक, पांचवे में क्रमांक, छठे में भुगतान का विवरण, सातवां में नगद और अंतिम में बैंक लिखेंगे। आप लोगों को बता दूं कि बैठक में जो राशि प्राप्त होगा उसको हम लोग प्राप्त के विवरण के तरफ लिखेंगे, जैसे प्रारंभ राशि, बचत, किस्त, ब्याज, दंड, बैंक ब्याज, बैंक से नगद निकासी आदि प्राप्त राशि हैं, इसलिए इसे इधर लिखेंगे। और बैठक में जिस राशि को भुगतान करेंगे उसे इधर लिखेंगे, जैसे नया ऋण मंजूरी, सफर खर्च, स्टेशनरी खर्च, बीओ बचत, बीओ किस्त, सीआईएफ ब्याज आदि भुगतान राशि को इधर लिखेंगे। तो चलिए प्राप्त भुगतान को सीखते हैं। हम लोगों को पता है कि प्रारंभ राशि क्या होता है। यदि प्रारंभ राशि के बारे में आप लोग नहीं जानते हैं तो डिस्क्रिप्शन पर जाकर आप लोग देख सकते हैं कि समूह का बैठक कैसे लिखें। इस पर प्रारंभ राशि और बैठक कैसा लिखना है इसका पूरा जानकारी दिया गया है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो समूह का प्रारंभ राशि नगद राशि को नगद के कॉलम में लिखेंगे और समूह बैंक पासबुक को देखकर बैठक डेट के राशि को बैंक के कॉलम में लिखेंगे। तो गुलाब समूह का बैंक खाता का अपडेट करने पर पता चला है कि 22/1/2023 तक उसके खाते में शेष राशि है दो हजार एक सौ छियालीस रुपया चौंतीस पैसा है। तो प्राप्त के तरफ बैंक कॉलम में प्रारंभ राशि के कॉलम में दो हजार एक सौ छियालीस रुपया चौंतीस पैसा लिखेंगे। इसके बाद बचत नगद प्राप्त हुआ है तो नगद के कॉलम में लिखेंगे और चेक से प्राप्त हुआ है तो बैंक के कॉलम में लिखेंगे। ठीक उसी तरह किस्त और ब्याज नगद प्राप्त हुआ है तो उसे नगद के कॉलम में लिखेंगे और चेक से प्राप्त हुआ है तो उसे बैंक के कॉलम में लिखेंगे। अब बैंक से नगद राशि लाया गया है तो प्राप्त के तरफ नगद में लिखेंगे और उसके सीधे भुगतान के तरफ बैंक के कॉलम में उसी राशि को लिखेंगे क्योंकि बैंक से भुगतान किया जा रहा है। इसके बाद बैंक ब्याज बैंक खाते में ही प्राप्त हुआ है इसलिए बैंक के कॉलम में लिखेंगे। उसी तरह भुगतान के तरफ भी नया ऋण मंजूरी नगद और बैंक दोनों से हुआ है तो दोनों में लिखेंगे। इस राशि को हम लोग नया ऋण मंजूरी के कॉलम से देखकर प्राप्त भुगतान में लिखेंगे, ना कि अपने मर्जी से।
ग्राम संगठन का बचत, किस्त और ब्याज बैंक चेक से दिया गया है तो बैंक के कॉलम में लिखेंगे। यदि यही राशि नगद रहता तो नगद के कॉलम में लिखते। अब जो जो राशि जैसे भुगतान हुआ है उस राशि को उसी के कॉलम में लिखेंगे। जो नगद भुगतान हुआ है तो नगद के कॉलम में लिखेंगे और जो बैंक के द्वारा भुगतान हुआ है उसे बैंक के कॉलम में लिखेंगे। अब प्राप्त के तरफ नगद के राशि को कुल करके यहाँ लिखेंगे और प्राप्त के तरफ बैंक के राशि को कुल कर यहाँ लिखेंगे और इन दोनों के कुल राशि को भुगतान के तरफ के कॉलम में लिखेंगे। नगद राशि को नगद के कॉलम में लिखेंगे और बैंक राशि को बैंक के कॉलम में लिखेंगे। भुगतान के तरफ के राशि को कुल करेंगे, इसलिए नगद भुगतान राशि को कुल कर यहाँ लिखेंगे। उसी तरह बैंक से भुगतान राशि को कुल कर यहाँ पर लिखेंगे। अब नीचे वाले कुल नगद से इस वाले नगद कुल भुगतान राशि से घटाकर अंतिम शेष राशि पर लिखेंगे। उसी तरह नीचे वाले कुल बैंक राशि से इस वाले भुगतान कुल बैंक राशि से घटाकर अंतिम शेष राशि पर लिखेंगे। अब हमारे समूह का कुल नगद राशि चार सौ बहत्तर रुपया है और बैंक में कुल शेष राशि तीन हजार एक सौ उनपचास रुपया चौरानवे पैसा है। नगद रजिस्टर में भी इसी तरह का कार्य होता था, जिसमें पता चलता था कि नगद शेष राशि कितना शेष है और बैंक में कितना शेष राशि है। अब हम लोग प्राप्त भुगतान के नीचे जरूर लिखेंगे कि समूह का नगद शेष राशि चार सौ बहत्तर रुपया तथा बैंक में शेष राशि तीन हजार एक सौ उनपचास रुपया जो है, इसे शब्दों में लिखेंगे। इसके बाद इसके नीचे समूह का मोहर लगाकर समूह के पदाधिकारियों से सत्यापन कर लेंगे। इसके बाद आगे की कार्यवाही को लिखेंगे। तो चलिए कार्यवाही को लिखते हैं। आशा करते हैं कि इस वीडियो से आप लोग जानकारी प्राप्त किए होंगे। तो ऐसे ही जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। तब तक अगले वीडियो पर मिलते हैं। जय हिंद।